कर दिया। श्रीलंका को पहले 50 पे आउट किया, फिर धूल चटा दी। वर्ल्ड कप में कोई भी ऐसी टीम नहीं है जिसको इंडिया ने धूल ना चटाई हो। मैं तो कहता हूँ 8वां 9वां मैच भी उन्होंने इजीली जीत जाना है। जो सूरत हाल है, इंडिया की टीम नाकाबिले शिकस्त वर्ल्ड कप जीतने की सलाहियत रखती है।
वर्ल्ड कप किसका है?
वर्ल्ड कप दिल से तो कहता हूँ कि पाकिस्तान से है, लेकिन लग जो रहा है वो <laughs> इंडिया का है।
अच्छा, बहुत से लोगों को हार्ट अटैक आ रहे हैं कि भाई 7 मैच में से एक भी नहीं हारा है, ऐसे कैसे हो सकता है? कोई सेंस समझ आती है?
से आगे बढ़।
इंडिया जिस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, अभी तक एक मैच नहीं हारा, आज भी जीत गया, ठीक हो गया।
अभी भी
तो यहाँ पे लोग ये भी कह रहे हैं, ये कहते नजर आ रहे हैं कि भाई ये फेवर दी जा रही है इंडिया को। आपको लगता है जिस तरीके से वो परफॉर्म कर रहे हैं उन्हें फेवर की जरूरत है?
कि इंडिया 7 के 7 मैच जीत चुका है, या ये नया है कि इंडिया के इस दफा जो जलवे हैं वो बहुत ज्यादा निराले नजर आ रहे हैं?
बस इंडिया की सरजमीन है, वो अच्छा खेल रहे हैं उधर, यही बात है। यही नहीं है, इंडिया की सरजमीन है।
कहना ही है भारत खेलता बहुत अच्छा, भारत ने कीमा कर दिया सबका।
कीमा मैं कह रही हूँ कि बुलडोजर चला दिया श्रीलंका पर।
चलना चाहिए था यार बाकियों पे।
क्यों
यार, तैयारी करके आते हैं, इंडिया का मुकाबला करना है। इंडिया कोई छोटी छोटी मोटी थोड़ी ना है टीम, इतनी अच्छी टीम है। तो जब इंडिया के साथ मुकाबला करने के लिए आए तो तैयारी तो करके आए ना।
वर्ल्ड कप किसके हाथ आएगा?
जिसकी आप बात कर रहे हैं
कि देखने वाले कह रहे हैं वाह मैच हो तो भारत जैसा हो।
तो यार सबने कहना ही है भारत खेलता बहुत अच्छा, भारत ने कीमा कर दिया सबका।
कीमा मैं कह रही हूँ कि बुलडोजर चला दिया श्रीलंका पर।
म्यूजिक।
चलना चाहिए था यार बाकियों पे।
क्यों
यार, तैयारी करके आते हैं, इंडिया का मुकाबला करना है। इंडिया कोई छोटी छोटी मोटी थोड़ी ना है टीम, इतनी अच्छी टीम है। तो जब इंडिया के साथ मुकाबला करने के लिए आए तो तैयारी तो करके आए ना। जब
अच्छा, आज विराट कोहली की और गिल की परफॉर्मेंस बड़ी कमाल की रही है। विराट कोहली ने 88, गिल ने 92 किया। मतलब पार्टनरशिप हो तो ऐसी हो, babar azam भी कुछ सीखे।
ये इंडिया की पार्टनरशिप वाकई में बहुत अच्छी है और बिल्कुल ऐसे ही है। मैं कहूँगी पाकिस्तान को भी हल्के फुल्के नसीहत देना चाहूँगी कि ना वो लोग भी इस तरह से पार्टनर बन के रहें और आगे जाकर बहुत अच्छा खेल।
सबसे पहले तो ये बताएं, जब से पाकिस्तान टीम की जो सी परफॉर्मेंस रही है, सेमीफाइनल से बाहर होते नजर आ रहे हैं, उसके बाद मैच देख रहे हैं या नहीं?
अभी तो मैच देखना पड़ता है क्योंकि पाकिस्तान का मैच है।
ठीक है, नहीं आज तो इंडिया और श्रीलंका का
आज तो नहीं, लेकिन वैसे देखना पड़ता है। लेकिन ये है कि एक ही मैच के बाद ये जो अपनी इनकी हाइप बढ़ जाती है, उस वजह से प्रेशर में आ जाते हैं।
हाँ, अब कोई उम्मीद नजर आ रही है अगले दोनों मैच भी पाकिस्तान अगर जीत जाता है तो क्या लगता है कि फिर सेमीफाइनल में चले जाएंगे या कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही?
फिर वो अगले मैच में। बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, क्योंकि अगर अच्छे मार्जिन से जीते भी तो बाकी टीम्स के भी ऑप्शन है,
मुश्किल है, उनके पॉइंट ज्यादा है हमारे से,
तो इस वजह से बहुत मुश्किल चांस है आगे बढ़ने।
इंडिया जिस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, अभी तक एक मैच नहीं हारा, आज भी जीत गया, ठीक हो गया।
अभी भी जीत गया,
तो यहाँ पे लोग ये भी कह रहे हैं, ये कहते नजर आ रहे हैं कि भाई ये फेवर दी जा रही है इंडिया को। आपको लगता है जिस तरीके से वो परफॉर्म कर रहे हैं उन्हें फेवर की जरूरत है?
तो नहीं है, लेकिन होम है उनका यानी घर है, उनका घर है, इस वजह से उनको एडवांटेज है, वो उसी पिचेस पे खेलते हैं।
देखें ना, तो वो तो इस दफा यहाँ पे इंडिया में हो रहा है ना, उससे पहले मुख्तलिफ कंट्रीज में ऐसे तो फिर उन्हें भी एडवांटेज रहा है।
हाँ जी, इसी तरह ही है ना, वो बेसिकली अच्छी टीम है, वो वेल बैलेंस टीम है, ये नहीं है हमारा इख्तिलाफात उनसे हो सकते हैं, लेकिन स्पोर्ट्स में वो A1 है, यानी कि वो बैलेंस टीम है और वो डिज़र्व इसलिए करते हैं कि वो मिल के खेल रहे हैं आपस में, तो
ऐसे ही है।
क्या कहना चाहेंगे, क्या इस तरह की जीत, इस तरह का टारगेट जितना को दिया, आप देख रहे हैं कोहली ने 88 रन बनाए, शुभमन गिल ने 92 रन बनाए, इस तरह की परफॉर्मेंस हमारी टीम क्यों नहीं दिखा पाती है?
देखें, सीधी सी बात है, जो है ना इंडिया की टीम, उसमें मुझे ऐसे लगता है कि उनके अंदर सारे जो प्लेयर्स हैं ना, सबके अंदर प्रोफेशनलिज्म है।
अच्छा।
हाँ जी, वो प्रोफेशनलिज्म के साथ खेलते हैं। जब ग्राउंड में एंटर होते हैं तो वो मतलब कि अच्छे तरीके से अपने आप को इम्प्रूव करने के लिए, दूसरों को दिखाने के लिए कि हम अच्छी टीम है, और अपने अंदर जो भी प्रोफेशनलिज्म जो उन्होंने सीखा होता है वो उसको डिलीवर करते हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो टीम है ना, इनमें वो ये चीज़ें नहीं है। इधर आप बताते हैं, वो इमाम को कहते हैं कि ये वो है, क्या उसे कहते हैं, पर्ची है, तो ये है फलां, मतलब ऐसी बातें करते हैं। लेकिन जब आप अगर आप इंडिया की टीम पे बात करेंगे ना तो ऐसी चीज़ें नहीं है, ठीक है। वो सारे
शुभमन गिल देखें, बच्चा ही है, अभी थोड़े दिन हुए उसको आए हुए, कैसे अपनी टीम का नाम नॉमिनेट, अपने देश का, अपने मुल्क का नाम नॉमिनेट कर रहा है।
उसने आईपीएल में इतना अच्छा परफॉर्म किया, मेरे ख्याल में 5-6 हंड्रेड उसने किए हैं, तो उस वजह से उसको उसमें टीम में एंटर किया ना उन्होंने।
और इंडियन बॉलर्स ने बता दिया है कि भाई साहब ये जो आजकल घंटे के वर्ल्ड क्लास बने हुए हैं ना, वर्ल्ड क्लास वो नहीं है, वर्ल्ड क्लास हम में है, और वर्ल्ड क्लास वाला काम हम करके दिखाते हैं। जो आज इंडिया के बॉलर्स ने किया है ना भाई, हिस्ट्री क्रिएट कर दी। और वर्ल्ड कप में यार इस लेवल की बॉलिंग करना, इस तरह की खतरनाक बॉलिंग करना, यकीन माने सोचा नहीं हुआ था। मैंने ये तो आपको बोला था लास्ट वीडियो में कि ये मैच इंडिया जो है वो वन साइडेड जीतेगा, लेकिन ये मैंने भी नहीं सोचा हुआ था कि जो है वो इस तरह से 55 स्कोर पे एक टीम ऑल आउट हो जाएगी। और शमी, बुमराह और सिराज, यार ये क्या खा के आते हैं मुझे कोई बता दो यार, अनबिलीवेबल। शमी ने 5 ओवर में 18 स्कोर देके 5 खिलाड़ियों को आउट कर दिया, चौथा फाइफर ले लिया है। बुमराह की बात करें तो 5 ओवर में टोटल 8 स्कोर देके एक खिलाड़ी को आउट कर दिया। और मोहम्मद सिराज भाई साहब, ये बंदा श्रीलंका को देखता है ना, ये पागल हो जाता है, ये गुस्से से पागल हो जाता है। और श्रीलंका की आज फिर इसने जो मंजी ठोक के रख दी, 7 ओवर में 2 ओवर मेडन, 16 स्कोर और 3 खिलाड़ियों को आउट कर दिया। ओए होए तौबा। बुमराह ने आते साथ पहले बॉल पे आके विकेट लेके दे दिया।
अच्छा, बहुत से लोगों को हार्ट अटैक आ रहे हैं कि भाई 7 मैच में से एक भी नहीं हारा है, ऐसे कैसे हो सकता है? कोई सेंस समझ आती है?
तो वो यही है ना, देखें अब अगर मैं अपने घर में खेलूंगा ना तो मुझे अपने घर की ऊंच नीच का पता होगा कि किधर मैं स्ट्राइक खेलूंगा तो अप जाएगा, किधर डाउन जाएगा। तो बेसिकली उनको ये एज है। और बाकी उनकी परफॉर्मेंस वाकई ही बहुत अच्छी है, उनकी डिसीजन मेकिंग बहुत स्ट्रांग है।
उनका जो बॉलर मोहम्मद सिराज है वो तो सारे के सारे मैच जितवा रहे हैं जी इंडिया को।
नहीं, एक बॉलर पे डिपेंड नहीं करता, पूरी टीम पे डिपेंड करती, पूरी टीम पे डिपेंड करता है।
हाँ, तो पूरी टीम अच्छी है आप कह रहे हैं।
पूरी टीम अच्छी है, उनकी मिडल ऑर्डर देखें, फर्स्ट ऑर्डर जो है उनके ओपनर्स अच्छा परफॉर्म करें, यही मेन रीज़न है।
हाँ, वर्ल्ड कप किसके हाथ आएगा?
<laughs> जिसकी आप बात कर रहे हैं, जिसकी आप बात कर रहे हैं उसी के हाथ में जाएगा वर्ल्ड कप।
कोई तुक्का लगा दे, तुक्का लगा दे, आपको लग रहा है ओहो, उसके हाथ में आएगा।